हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं संदीब कुमार थाकुर, बाबा नगरी देवधर से, आसा करता हूँ कि आप सभी को भगवान शिव की कृपा द्रिष्टी बना रहे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि सोते समय बैट के नीचे क्या रखे कि आपको सफलता मिले। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की और सोते समय सिरहने इन दसमे से एक चीज रखने से मिलेगी सफलता। पानी का लोटा, आप अपने सिरहने तामबे के लोटे में पानी भर कर रखें और सुबा उसे किसी पेड़ पौधे में डाल दें ऐसा करने से सेहत में लाब मिलता है। चाकू, ऐसा कहा जाता है कि यदि आप या बच्चे सोते समय सपने में चौक कर उठ जाते हैं या दरावना सपने आते हैं, तो उनके तक्ये के नीचे चाकू कैची पालो की कोई भी वस्तू जरूर रखें। सौफ तक्ये के नीचे सौफ रखकर सोने से रहू दोश समाप्त हो जाता है। इससे बुरे सपनों में भी राहत मिलती है और मानसिक परिशानियों से चुटकारा मिलता है। इसी बबूल के पेड़ की जड़ में डाल दे। साथ रविवार तक यह उपाय करने से आपकी धन संबंदी समस्याइद दूर होंगी। लहसुन को सौभाग्या का प्रतीक माना जाता है यदि आप लहसुन की कुछ कलिया अपने तकिये के नीचे रखकर सोते हैं। तो आसपास सकारात्मक उर्जा का संचार होगा और अच्छी नींड आने में मदद मिलती है। उसे जेब में रखकर सोने से भी सकारात्मक उर्जा का संचार होता है। सिक्का अगर आपको किसी रोग ने घेर लिया है तो सोते समय अपना सिरहाना पूर्व दिशा की ओर रखें वहीं अपने सोने वाले कमरे में एक छोटी कटोरी में सैदा नमक वो सिक्का रखें आपकी सेहत दुरुस्त रहेंगी मूली जब जन पत्री में राहु कुंडली के पाचवे घर में हो और संतान सुप में कठिनाय आ रही है तो ऐसी स्तिती में 40 दिन तक पाच मूली पत्नी के सिरहाने रखें और सुबह मूली को शिव मंदिर में रखाएं इससे संतान प्राप्ती की संभावना बढ़ेगी इस उपाए से दरावना सपने आना भी बंध हो जाते हैं सुगंधित फूल सोने के पूर्व तक्के के पास सुगंधित फूल रखकर सोए इससे शुक्र का प्रभाव बढ़ता है और नींद अच्छी जाती है इससे मानसिक शांती मिलती है और वैवाहिक जीवन अच्छा रहता है साथ ही ये किस्मत चमकाने वाला उपाए भी है आभूशन सोते समय यदि आप अपनी सिरहाने के नीचे सोने अत्वा चांदी का आभूशन रखकर सोते हैं इससे मंगल दोशदूर होता है तथा इसके शुब प्रभाव मिलते हैं तो दोस्तों आप इसको करना ना भूले और पूरा विश्वास के साथ इस उपाई को करे आपका मनोकामना पूर्ण होगी और याद रहे कुछ दिनों बाद बाबा नगरी देवधर में सावन महुत्सव को लेकर जोरो से तयारी चल रही है तो आप सभी शिव भक्ती से गुजारिश है कि आप भी अपना मनोकामना को साकार बनाने के लिए हमारे नगरी में जरूर पधारे और बाबा बैद्यनात का दर्शन करे बाबा का मूल मंत रोम नमा शिवाई का जाप करे और जलाभिशिक करे धन्यवाद